चिराग पासवान को लेकर एक कहानी सामने आई है कि चिराग पासवान ने एक सब्जी विक्रेता को खुश होकर गले लगा लिया। और यह पूरी कहानी क्या है तो सब्जी सब्जी विक्रेता संतोष पासवान की तरफ से चिराग पासवान को एक सोने की अंगूठी दी गई और वो अंगूठी चिराग पासवान की ही थी, लेकिन एक कार्यक्रम के दौरान वह अंगूठी चिराग पासवान की उंगली से खो गई थी। लेकिन जब वह सब्जी विक्रेता चिराग पासवान को जाकर के उनके घर पर वह अंगूठी लौटाता है, तब चिराग पासवान खुश होकर उसको गले लगा लेते हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। चिराग पासवान राजधानी पटना के फुलवारी शरीफ में बाबा चौहरमल के, के से जुड़ी हुई एक कार्यक्रम में वहां पर शिरकत करने गए थे। वहां पर मेला का आयोजन था। चिराग पासवान वहां पर जब पहुंचे तो वहां पर एक भारी संख्या में भीड़ मौजूद थी जो चिराग पासवान से हाथ मिलाने के लिए आतुर थी। चिराग पासवान आमतौर पर जब कहीं जाते हैं तो हम सब देखते हैं कि चिराग पासवान अपने समर्थकों से, प्रशंसकों से हाथ मिलाते हुए आगे बढ़ते जाते हैं। और इसी प्रकार से बाबा चौहरमल के कार्यक्रम में जब गए थे वहां पर चिराग पासवान, तो अपने प्रशंसकों से हाथ मिलाते हुए चिराग पासवान आगे बढ़ते गए। लेकिन इसके बाद जब पूरा कार्यक्रम समाप्त होने के बाद चिराग पासवान अपने घर वापस गए, तब उनको ध्यान आया कि उनके उंगली में जो सोने की अंगूठी थी वो अंगूठी अब नहीं है, बल्कि वो अंगूठी अब कहीं गायब हो गई है। चिराग पासवान को लगा कि अंगूठी मेले में खो गई है, लेकिन इसके बाद चिराग पासवान के पास एक फोन आता है। फोन पर इस बात की जानकारी दी जाती है कि वो अंगूठी मेरे पास है और हम उसको लौटाना चाहते हैं। इसके बाद से चिराग पासवान के घर जब वो व्यक्ति जाता है तब पता चलता है कि वह व्यक्ति जिसका नाम संतोष पासवान है वह पेशे से एक सब्जी विक्रेता है। और उसके पास जब वो अंगूठी आई तब उसने बिना देरी किए कोशिश करके किसी भी प्रकार से चिराग पासवान से बातचीत की और उसके बाद वह सोने की अंगूठी लौटाने चिराग पासवान के घर पहुंच गया। संतोष पासवान ने कहानी बताई कि जब चिराग पासवान सबसे हाथ मिला रहे थे तब संतोष पासवान के एक रिश्तेदार के हाथ में वह अंगूठी आ गई। संतोष पासवान के रिश्तेदार ने जब यह बात उनसे बताई तब संतोष पासवान ने वो अंगूठी उनसे किसी भी प्रकार से ले ली और उसके बाद से चिराग पासवान को फोन कर इस बात की जानकारी दी और फिर अंगूठी लौटाने वो उनके आवास पर पहुंच गए। अब यह पूरी कहानी सोशल मीडिया पर लोग लिख, लोग लिख रहे हैं और चिराग पासवान ने इसको लेकर कहा है कि हमारे प्रति लोगों के मन में कितना प्यार है वह इस चीज को दर्शाता है कि एक सब्जी विक्रेता जब महंगी सोने की अंगूठी उसके पास चला जा, चला जाता है, उसके बावजूद भी वो फोन करके कोशिश करता है और किसी भी प्रकार से वो अंगूठी लेकर हमारे आवास पर पहुंच जाता है और लाकर वो अंगूठी हमको वापस दे देता है। अब इसी बात से खुश होकर चिराग पासवान सब्जी विक्रेता संतोष पासवान को गले लगा लेते हैं और यही कहानी अब सोशल मीडिया पर घूम रही है।
बताया जा रहा है कि 22 अप्रैल को चिराग पासवान बाबा चौहरमल महोत्सव में शामिल होने फुलवारी शरीफ पहुंचे थे। वहां पर वो अपने प्रशंसकों, प्रशंसकों से हाथ मिला रहे थे, मेला में आए लोगों से मिल रहे थे, वहां पर आनंद ले रहे थे कार्यक्रम का। लेकिन इसी दौरान उनकी अंगूठी खो गई। चिराग पासवान को वहां पर इस बात की कोई जानकारी नहीं लगी, लेकिन जब वो घर वापस गए, मन शांत हुआ, तब उनको लगा कि उनके उंगली में जो एक महंगी अंगूठी थी वो गायब हो गई है। इसके बाद चिराग पासवान अब कुछ कर भी नहीं सकते थे, क्योंकि मेले के दौरान उनको अंदाजा हो गया कि अंगूठी भूल गई है। और आमतौर पर चिराग पासवान ने कहा भी कि हमने सुना था कि मेले में अगर कोई इंसान भी भूल जाता है, बचपन में हमने सुना था, तब वो इंसान भी नहीं मिल पाता है, लेकिन हमारी अंगूठी भूली थी, लेकिन अंगूठी भी जब मिल गई है तब हम समझ सकते हैं, हम समझ सकते हैं कि आखिरकार लोग हमसे कितना मोहब्बत करते हैं, कितना प्यार करते हैं। फिलहाल अब चिराग पासवान को विक्रेता संतोष पासवान ने अंगूठी लौटा दी है। चिराग पासवान ने खुश होकर संतोष पासवान की ईमानदारी से खुश होकर उनको गले भी लगा लिया। और अब यह कहानी लगातार सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं और बता रहे हैं कि आखिरकार एक सब्जी विक्रेता संतोष पासवान कैसे एक महंगी अंगूठी को लौटाने जाता है, जबकि वो चाहता तो वो अंगूठी चुपचाप अपने पास रख लेता। इसके बारे में कभी कोई चर्चा भी नहीं होती और किसी को इसके बारे में कोई जानकारी भी नहीं होती। बाकी आप संतोष पासवान के बारे में क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि एक सब्जी विक्रेता अपनी ईमानदारी पूर्वक एक महंगी अंगूठी ले जाकर जमुई के सांसद चिराग पासवान को वापस लौटा देता है। बाकी वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगली वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े ओम प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।